Hello guys, this is Yash and welcome to funny GK trick. तो आज हम लोग संविधान के पार्ट वन संघ और उसके राज्य क्षेत्र को एनिमेशन से माइंड मैप के माध्यम से बहुत ही सिंपल वे में समझेंगे। और लास्ट में मैंने इस वीडियो का सबसे फेवरेट पार्ट टेस्ट, जिसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी इंक्लूड किए हैं, जिससे आपको ये आइडिया लग सकेगा कि आखिर इस पार्ट से प्रीवियस ईयर में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं और कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये जान लो कि हमारी जो polity की सीरीज़ चल रही है, हमारे चैनल पे तीन polity की सीरीज़ चल रही हैं। पहला polity के कंसेप्ट, जिसमें मैं polity के जितने भी छोटे-छोटे कंसेप्ट होते हैं ना, उनकी छोटी-छोटी वीडियो बना देता हूँ, तीन मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट की। और दूसरी हमारी सीरीज़ चल रही है polity की कंप्लीट सीरीज़, जिसमें ये वीडियो जाने वाली है हमारी polity का जो कॉन्स्टिट्यूशन का हमारा पार्ट वन है वो। तो यहाँ पर लॉन्ग वीडियोस आपको देखने को मिलती है। थर्ड सीरीज़ हमारी चल रही है polity की शॉर्ट्स। तो मैंने प्लेलिस्ट इसलिए क्रिएट कर ली है ताकि जो हमारी वीडियोस हैं वो इधर उधर ना बिखरें और आपको सीक्वेंस वाइज अच्छे से मिल जाए। तो जो polity की कंप्लीट सीरीज़ है इसमें आप सीक्वेंस वाइज भी सारी वीडियोस को अच्छे से देख सकते हैं। तो ये वाली जो वीडियो है हमारी ये कंप्लीट सीरीज़ वाले में जाएगी। तो सबसे पहले बात करते हैं अनुच्छेद एक के बारे में। तो अनुच्छेद एक का सेक्शन एक कहता है इंडिया that is Bharat, जो कि राज्यों का संघ होगा। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है कि कौन सा अनुच्छेद है जो कि यह कहता है कि भारत राज्यों का संघ क्या है, है तो वो अनुच्छेद एक ही है। अब इसमें एक चीज़ और ध्यान रखो, ये जो भारत एक राज्यों का संघ है ये संविधान कहता है, लेकिन इसको कहने में राज्यों की कोई सहमति नहीं ली गई है और इसमें राज्यों की सहमति की जरूरी भी ज़रूरत भी नहीं होती है, क्योंकि ऐ-, ऐसा क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर में पूछा भी गया था कि जो भारत एक राज्यों का संघ है वो राज्यों की सहमति से बना है क्या? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। और इसमें जो भारत एक राज्यों का संघ है इसमें राज्यों से कोई एग्रीमेंट भी नहीं किया गया है कि वो आप हमारे भारत के राज्यों का संघ बने रहो या भारत का पार्ट बने रहो। और राज्यों को ये अधिकार भी नहीं है कि वो भारत के ये जो राज्यों का संघ है ना इससे अलग हो सके, समझे? तो राज्यों की सहमति की जरूरत नहीं होती है और राज्यों के पास ये अधिकार भी नहीं है कि वो हमारी Union से अलग हो सके। अदरवाइज आप देखोगे कि जो नागालैंड है, जितने भी नॉर्थ ईस्ट के स्टेट है, उसमें काफ़ी सारे लोग जो हैं वो अलग स्टेट की, अलग मतलब अलग देश की मांग कर रहे हैं, बट नहीं हो सकते ना, क्योंकि हमारे संविधान में वो प्रावधान ही नहीं है। ओके, तो अनुच्छेद एक का सेक्शन एक हमें कहता है कि भारत एक राज्यों का संघ, और अनुच्छेद एक का सेक्शन दो राज्य और राज्य क्षेत्र के प्रावधान के बारे में बताता है। और यही सेम चीज़ शेड्यूल वन में भी बताई गई है। शेड्यूल वन क्या कहता है? शेड्यूल वन अट्ठाईस राज्य और आठ यूटीज यानी कि Union टेरिटरीज के बारे में बताता है। यहाँ पर जो आठ यूटीज है ना, इनके नाम आप याद रख लीजिए क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं। और याद करने की ट्रिक है हमारी, चलो दिल दे दो जी आप, चलो दिल दे दो जी आप। बस अब आपको जो है आठ यूटीज याद हो चुकी हैं, जिसमें चा से हो गया चंडीगढ़, ल से हो गया लद्दाख और ला से ही हुआ आपका लक्षद्वीप और दिल से हो गया दिल्ली, और दे दो में दा से हुआ दादर एवं नागर हवेली और दमन और दीव, और जी से हो गया आपका जम्मू एंड कश्मीर, और आप में आ से हुआ अंडमान एंड निकोबार और पा से पुडुचेरी। तो इस तरीके से आपको आठों यूटीज याद हो गई हैं। इसके बाद सेक्शन थ्री कहता है, सेक्शन थ्री तीन चीज़ों के बारे में बताता है। एक तो पूर्ण राज्यों के बारे में, जैसे कि मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश हो गया हमारा, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, ये हमारे पूर्ण राज्य हैं, ठीक है। ऐसे अट्ठाईस राज्य हैं। और इसके बाद केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है। तीसरा चीज़ बताता है अधिग्रहित क्षेत्रों के बारे में। मान लो इंडिया ने कोई सा क्षेत्र ऑक्यूपाई कर दिया है, वो क्षेत्रों के बारे में। तो जो पूर्ण राज्यों की संख्या अट्ठाईस है, केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या आठ है, और जो हमारा अधिग्रहित क्षेत्र है, यानी कि हमने कोई ऑक्यूपाई क्षेत्र करा है, वो उसकी संख्या ज़ीरो, क्योंकि हमने किसी भी क्षेत्र को ऑक्यूपाई नहीं किया है। ओके, ध्यान रखना। चलो अब बात करते हैं अनुच्छेद दो के बारे में। तो अनुच्छेद दो कहता है कि जो हमारी संसद है वो नए राज्यों की स्थापना कर सकती है या नए राज्य को कानून के आधार पर भारत में स्थापित कर सकती है। लेकिन यहाँ पर एक्सेप्शन ध्यान रखो, नए राज्यों को तो स्थापना कर सकती है, लेकिन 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 इसमें विदेशी राज्यों को शामिल करना शामिल है, ना कि इंडिया में उपस्थित जो राज्य हैं उनको टुकड़े करना या उन्हीं से ही दूसरे राज्य बनाना शामिल है। तो ध्यान रखना, अभी जब मैं अनुच्छेद तीन पढ़ाऊंगा ना, वहाँ पर आप कंफ्यूज होगे। तो चलो, अनुच्छेद दो हमारा क्या कहता है, नए राज्य की स्थापना कर सकते हैं, लेकिन इसमें विदेशी राज्यों को शामिल करना है इसमें शामिल, ठीक है। जैसे कि हम लोग देख सकते हैं सिक्किम को शामिल किया गया था, जो हमारा थर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था उसमें नाइनटीन सेवेंटी फोर में, उसमें सिक्किम को जो है आर्टिकल टू ए ए में शामिल कर दिया गया था। और जो हमारा थर्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था 1976 में, उसमें सिक्किम को हमारा बाईसवां स्टेट मतलब पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया था, ठीक है। तो अनुच्छेद दो में विदेशी राज्य को शामिल करना आता है, ठीक है। अब बात करते हैं अनुच्छेद तीन के बारे में। तो अनुच्छेद तीन के तहत जो संसद है, जो हमारे भारत राज्य में उपस्थित राज्य हैं, जस्ट लाइक मान लो कि एमपी मध्य प्रदेश, तो उसको पृथक करके नए राज्यों का निर्माण कर सकता है इस अनुच्छेद के माध्यम से, ओके। तो और संसद जो है एकजुट होकर कोई भी राज्य बना सकती है, या किसी भी राज्य का क्षेत्रफल या क्षेत्र का जो आकार है उसको बढ़ाना हो या घटाना हो वो कर सकती है संसद, या राज्य की सीमा या उसका नाम बदलना हो वो सब अनुच्छेद तीन के माध्यम से कर सकती है। तो अनुच्छेद तीन और दो में यही फर्क है कि दो में विदेशी राज्यों को शामिल करना शामिल है और अनुच्छेद तीन में जो उपस्थित राज्य हैं उनको उन्हीं के माध्यम से नए राज्यों को बढ़ाना, उनके क्षेत्र को घटाना वगैरह ये सब शामिल है। ओके, अब इससे रिलेटेड एक केस है, बेरुबारी केस, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है और पूछा जाता है एग्जाम में। ये 1907 में हुआ था। अब देखो, बेरुबारी एक जगह है जो कि बांग्लादेश और जो हमारा पश्चिम बंगाल है उसके पीछे बीच में डिस्प्यूट हुआ था। अब हुआ क्या था कि हमारे संविधान में जो बेरुबारी जगह है उसको लेके डिस्प्यूट ये हो रहा था कि वो बांग्लादेश उसकी डिमांड रख रहा था। अब हमारे संविधान में हमारे देश की कोई भी जगह को किसी और देश को देने का प्रावधान नहीं है। अगर हमें किसी भी जगह को किसी और देश को देना है तो उसके लिए हमें संविधान संशोधन करना जरूरी है, आवश्यक है। और इसीलिए ही हमारा नवा संविधान संशोधन हुआ जिसमें बेरुबारी जो जगह है उसका स्थानांतरण कर दिया गया, ठीक है, मतलब कि उसको दे दिया गया था बांग्लादेश को। और इसी के हवाले से हमारा सोलहवां संविधान संशोधन हुआ 2014 में, जिसमें बांग्लादेश और इंडिया के काफ़ी सारे जो स्थान हैं एक दूसरे को दिए गए, मतलब काफ़ी सारे प्लेसेस जो हैं वो एक दूसरे को ट्रांसफ़र कर दिए गए। तो एक दूसरे को अगर ट्रांसफ़र करना है कोई भी प्लेसेस तो उसके लिए संविधान संशोधन आवश्यक होता है। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ नोट करने, करना चाहिए कि जो हमारे सीमा विवाद होते हैं उसके लिए ना कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट यानी कि संविधान संशोधन की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन अगर ज़मीन ट्रांसफ़र करना है उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी संविधान संशोधन की। और जैसे कि अगर कोई सीमा विवाद हो गया, आपने देखा होगा तीस्ता रिवर का विवाद हो रहा था कि तीस्ता रिवर इधर से उधर शिफ्ट हो जाती है तो बाउंड्री जो है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में वो गड़बड़ होती है। तो ये जो डिस्प्यूट होता है ना, बाउंड्री डिस्प्यूट, ये जो है एडमिनिस्ट्रेशन, जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है वहाँ की गवर्नमेंट है वो हैंडल कर लेती है। ओके, तो ये आप ध्यान रखना। तो जो सीमा विवाद होते हैं उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की ज़रूरत नहीं होती है। तो देखो ये जो दोनों अनुच्छेद है इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए या इस अनुच्छेद का प्रयोग करने के लिए तीन एलिमेंट की ज़रूरत होती है या तीन कंपोनेंट की ज़रूरत होती है, जिसमें राष्ट्रपति, संसद और हमारे राज्य के विधानमंडल आते हैं। ओके, चलिए अब एक इंटरेस्टिंग थिंग बताता हूँ आपको। अब देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि जो उपस्थित राज्य हैं उनमें क्या-क्या एक्शन लिए जा सकते हैं। तो या तो उन उपस्थित राज्यों से नए राज्य बनाए जा सकते हैं, ओके, या उनके क्षेत्र को बढ़ाया जा सकता है, या उनकी सीमा ब-, अ, बढ़ा सकते हैं, या उनके नाम बदल सकते हैं। अब लेकिन इसमें ये कहीं नहीं लिखा है कि किसी भी राज्य को तोड़कर आप दो केंद्र शासित प्रदेश बना सकते हो। अब बताइए मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? वो इसलिए बोल रहा हूँ, आप लोगों ने 370 आर्टिकल वाला देखा होगा कि पार्लियामेंट में 370 आर्टिकल को ख़त्म कर दिया गया और उसमें क्या किया गया, उसमें जम्मू कश्मीर को दो यूटीज में कन्वर्ट कर दिया, एक है लद्दाख और दूसरी है जम्मू कश्मीर, ठीक है। तो अब ये किस आर्टिकल के तहत करा गया, आप खुद बताओ, दोनों आर्टिकल आपके सामने है, तो दोनों में से आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि कौन से आर्टिकल से किया गया, क्योंकि किसी में भी यह नहीं कहा, कहा गया कि किसी भी राज्य को आप दो यूटीज में परिवर्तित कर सकते हो। इसलिए जो सुप्रीम कोर्ट में इसके लिए पीआईएल वगैरह याचिका वगैरह गई है और इस पर अभी केस आना, वैसे कहा तो जाता है इन्हीं अनुच्छेद का यूज़ किया है यूटीज़ बनाने में, अब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने दो फिर क्लियर हो जाएगा। तो अब बात करते हैं अनुच्छेद चार के बारे में। तो अनुच्छेद चार ये बोलता है कि जो अनुच्छेद दो है और अनुच्छेद तीन है, इनको यूज़ करने के लिए संविधान संशोधन की आवश्यकता नहीं है और राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं है। ध्यान रखना कि अनुच्छेद चार यह कहता है कि अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन का यूज़ करने के लिए आपको राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं है, लेकिन राष्ट्रपति को बता दिया जाता है, इसकी जानकारी दे दी जाती है। और ये अनुच्छेद 368 के बाहर आता है। अनुच्छेद 368 जनरली जो है वो बताता है कि हमें संविधान संशोधन किस किस एरिया में करा, करा जा सकता है या कहाँ पर करना चाहिए, तो ये उसके दायरे से बाहर आता है। और इसमें अगर कोई भी राज्य बनाना है तो 50% वोट चाहिए होता है पार्लियामेंट से, और ये सामान्य बहुमत यानी कि यानी कि ये जो सिंपल मेजोरिटी है उससे ये पास हो जाता है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर इस अनुच्छेद का यूज़ करना है, अनुच्छेद चार का, तो आप अगर अनुच्छेद दो या तीन का यूज़ कर रहे हो तो आपको संविधान की अनुसूची एक और चार उसमें भी चेंजेस करने पड़ेंगे। ये आर्टिकल फोर बताता है। समझ में आ गया आपको? तो आर्टिकल फोर क्या बोलता है कि अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन में चेंज करना है तो उसके लिए आपको राष्ट्रपति की अनुमति की ज़रूरत नहीं है, इसमें कोई संविधान संशोधन की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन 50 परसेंट वोट होना चाहिए और सामान्य बहुमत यानी कि सिंपल मेजोरिटी से आप इनका यूज़ कर सकते हो। और साथ ही साथ आपको अनुसूची शेड्यूल की शेड्यूल वन और शेड्यूल फोर में भी चेंजेस करने पड़ेंगे। अगर आप लोगों ने मेरी शेड्यूल वाली ट्रिक वाली वीडियोस नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, जाके देख लीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा, नहीं तो आप सर्च कर सकते हैं। बहुत काफ़ी इंटरेस्टिंग वे में ये ट्रिक से मैंने आपको सारी शेड्यूल याद करवाई है और उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी लगाए हैं, तो आप जाके उनको देख सकते हैं। तो चलिए क्विक रिवीजन कर लेते हैं। हमारा जो अनुच्छेद वन है वो ये बोलता है कि भारत एक राज्यों का संघ होगा, उसमें हमारी यूटीज और राज्यों के बारे में बताया है। अनुच्छेद दो कहता है कि जो विदेशी राज्य हैं उनको हमारे भारत में शामिल करने के प्रावधान के बारे में बताता है। लेकिन अनुच्छेद तीन जो है वो भारत में ही एग्जिस्टिंग, भारत में जो राज्य हैं उनको उनके क्षेत्रों को बढ़ाना घटाना, उनके नाम बदलना, ठीक है, ये सारी चीज़ बताता है हमारा अनुच्छेद तीन। और अनुच्छेद चार क्या बोलता है कि जो अनुच्छेद दो है और अनुच्छेद तीन है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए या उनका यूज़ करने के लिए राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये आपका रिवीजन हो गया। और इसी तरह से रिवीजन मैं हर वीडियो में, हर लेक्चर में करूँगा, जिससे आपका जो अनुच्छेद है ना मैं यहीं पर याद करवा दूंगा। अब आगे जब वीडियो आएगी ना उसमें ये वाले अनुच्छेद भी मैं आपको रिवाइज करवाऊंगा, तो आप टेंशन बिल्कुल ना लीजिए। जैसे ही हमारी polity की सीरीज खत्म होगी ना, आपको सारे अनुच्छेद मुँह खाते याद हो जाएंगे और आपका जो क्वेश्चन है ना वो नहीं छूटेगा। तो चलो अब टेस्ट लगाते हैं हम लोग। तो सबसे, तो सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है कि भारत के संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है। तो ऑब्वियसली ये राज्यों का संघ है, ये इस प्रकार से वर्णित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक भारतीय संघ राज्य पद्धति की विशेषता नहीं है। तो देखो इसमें भारत में स्वतंत्र न्यायपालिका ये है। आप देखो ये मत देखना कि ऊपर की चीज़ आपको पता है कि नहीं पता, आप ये देखो कि कौन सा अटपटा लग रहा है इसमें। जैसे कि यह संबद्ध होने वाली इकाइयों के बीच एक सहमति का परिणाम है। तो देखो ऐसी तो कोई सहमति हुई नहीं है इसमें। ये जो संबद्ध होने वाली जो इकाई है ना, मतलब इसमें राज्यों की बात हो रही है कि राज्यों से पूछा थोड़ी ना क्या कि आप भारत का पार्ट बनोगे कि नहीं, आपको बनना पड़ेगा, इसमें कोई सहमति नहीं ली गई है, तो सहमति का परिणाम नहीं है, तो ये डी हमारा सही हो जाएगा, ये विशेषता नहीं है। बाकी भारत में स्वतंत्र न्यायपालिका ये विशेषता है। केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का स्पष्ट विभाजन है, क्योंकि हमारी जो सूची है ना, केंद्र सूची और राज्य सूची, समवर्ती सूची, ये बताया तो गया उनकी शक्तियों के बारे में। उसके बाद संबद्ध होने वाली इकाइयों को राज्यसभा में असमान प्रतिनिधित्व मिलता है, असमान ही मिलेगा ना, सब जगह से इक्वल सीट तो नहीं होगी, जिसका राज्य बड़ा है वहाँ से ज़्यादा सीटें हैं, जिसका राज्य छोटा है उसमें कम सीटें हैं। ओके, इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कि संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है, तो राज्यों का संघ कहा गया है। देखिए एक ही क्वेश्चन कितने बार अलग अलग एग्जाम में रिपीट हुआ है। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में इंडिया को भारत भी कहा गया है, तो अनुच्छेद एक में। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद नए राज्यों को भारतीय संघ में सम्मिलित कर सकती है, तो कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत संसद नए राज्य को भारतीय संघ में सम्मिलित कर सकती है। अब इसमें भारतीय संघ में सम्मिलित करने की बात कर रही है नए राज्य को, तो इसमें हम लोगों ने देखा था अनुच्छेद दो, अनुच्छेद दो जो है वो दूसरे राज्यों को भारत के संघ में शामिल कर सकता है, ठीक है। इसके बाद असर्शन एंड रीज़न, इसको अच्छे से पढ़ना। जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को संघीय राष्ट्र के स्थान पर राज्यों का संघ कहा गया है, बिल्कुल सही बात है। इसके बाद रीज़न क्या दे रहा है ये, भारतीय संघ की इकाइयों से होने हुए समझौते का परिणाम नहीं है, बिल्कुल नहीं है, समझौता कुछ नहीं हुआ था। इसमें घट इसमें जो घटक इकाइयों को संघ से अलग होने की स्वतंत्रता नहीं है, बिल्कुल सही है। तो यही तो कहता है हमारा अनुच्छेद।
तो इसमें उनको अलग नहीं हो सकते हैं, यही मैंने आपको पहले अनुच्छेद के सेक्शन उसमें बताया था ना, तो यही तो सही है। तो जो ए है असर्शन है और जो हमारा रीजनिंग है या जो रीज़न है वो सही है, और ए सही, ए जो आर है वो ए का सही स्पष्टीकरण है। ओके, समझ में आ गया। इसके बाद भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय संसद को भारत में एक नए राज्य के गठन के लिए दिया गया है? तो इसमें अनुच्छेद तीन आएगा आपका, ठीक है। ये भारत में ही है, भारत में एक नए राज्य का गठन करना है ना, अनुच्छेद तीन। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन से एक नए राज्य के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है? यहाँ पे वर्ड जो नहीं है ना, नो नोट को ना इसको वो कर दिया करो, हाईलाइट कर दिया करो। कई बार नहीं की जगह है आप पढ़कर आ जाते हो तो उससे क्या होता है कि सिली मिस्टेक हो जाती है। तो ऑप्शन देखो हमारे, किसी राज्य का क्षेत्र बढ़ा बढ़ाकर, ये तो है, किसी राज्य का क्षेत्र घटाकर, ये भी है, हमारे अनुच्छेद तीन में ही बताया गया ना। किसी राज्य का नाम परिवर्तन बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन एक राज्य संघ राज्य क्षेत्र शामिल कर सकेगा। देखो कोई भी राज्य को किसी और संघ मतलब किसी और राज्य को या कोई और क्षेत्र को शामिल करने का कोई अधिकार नहीं है। यहाँ पर राज्य का राइट है ही नहीं कुछ भी, आप ये समझ लो। मध्य प्रदेश चाहे कि मैं किसी और राज्य को अपने उसमें शामिल कर लूँ, नहीं, उनको राइट है ही नहीं। तो डी ऑप्शन इसका सही आएगा क्योंकि वो संवैधानिक उपबंध नहीं है। चलिए अगला आता है हमारा नए प्रदेश के सृजन एवं उसकी सीमा निर्धारण का अधिकार। जैसे कोई नया प्रदेश बनाना तो वो जो अधिकार है वो रहता है संसद को, ओके, हमारी पार्लियामेंट को। भारतीय संघ के राज्यों का पुनर्गठन किया जा सकता है अथवा उनकी सीमाएं परिवर्तित की जा सकती हैं, बिल्कुल की जा सकती हैं। तो इसमें ऑप्शन देखते हैं कि संसद द्वारा विधान की सामान्य प्रक्रिया में साधारण बहुमत के द्वारा, संसद के दोनों सदनों की दो तिहाई बहुमत द्वारा, संसद के दोनों सदनों की दो तिहाई बहुमत एवं संबंधित राज्यों के विधानमंडलों की सहमति से व संबंधित राज्यों की सहमति से संघीय सरकार की कार्यपालिका आदेशों द्वारा। तो हम लोगों ने देखा था कि जो राज्यों का पुनर्गठन है वो इसके लिए जनरल यानी कि सिंपल मेजोरिटी की जरूरत होती है, सामान्य बहुमत। तो पहला हमारा ए आंसर इसका सही आ जाएगा। चलो अब मैं जो क्वेश्चन दे रहा हूँ ना, इसके आंसर आप लोग को कमेंट करके बताना है, जिससे मुझे भी आइडिया लग सकेगा कि आपने इस लेक्चर को अच्छे से देखा है। तो ध्यान से देखो, भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्यों की सीमा में क्षेत्रीय परिवर्तन किए जा सकते हैं। पहला ये क्वेश्चन है, इसका आंसर बताना किसके द्वारा किए जा सकते हैं। एक विधान, एक विद्यमान राज्य, मतलब कि कोई ऑलरेडी राज्य है हमारी, उसकी सीमा को परिवर्तित कर एक नवीन राज्य बनाना है, तो बनाने की दृष्टि से तीन उपकरण की आवश्यकता होती है। तो ये मैंने तीनों उपकरण बताए थे आपको। भारत में नए राज्य का गठन डैश से होता है, बताना, बहुत इजी इजी क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है। कथन और रीजनिंग है, भारत संघ नहीं है, और इसका रीज़न क्या बता रहा है, किसी भी राज्य का क्षेत्र, सीमा, नाम और उसकी सहमति के बिना भी परिवर्तित करने की शक्ति संघीय संसद को प्राप्त है, बिल्कुल प्राप्त है। चलो चलो इसका आंसर आप बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा, कमेंट करके बताना।
तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। बहुत ही सिंपल वे में मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है। इसी तरह की बहुत सारी वीडियो मैं लाता रहता हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगी तो दोस्तों का शेयर करने का आइडिया बुरा नहीं है। चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।